यह देखिए दोस्तों, आज हम आपको बताते हैं मकान की छत पर कास्टिंग करने के बाद अगले दिन हमको मकान की छत पर क्या-क्या काम करना पड़ता है। तो दोस्तों, सबसे पहले हमको मकान के चारों तरफ वॉल लगाने के लिए हमको इस तरह से ईंटें लगाते हैं, जैसे आप देख रहे हैं इसके मकान के चारों तरफ हम एक एक ईंट लगाएँगे। लेकिन उससे पहले हमने जो हमने मकान के छत के चारों तरफ प्लाई शटरिंग की होती है उसको हम एक एक करके निकालते हैं। उसको निकालने का तरीका दोस्तों ये है, एक हमारे पास लोहे की सड़ी होती है जिसको बहुत से लोग संभल भी बोलते हैं, उससे हम इस तरह से हम उसको किनारे से इस तरह से हिला हिला कर निकालते हैं। जैसे आप देख रहे होंगे कि इसको इसमें तारों से इसको बंद बांधा होता है, तो इसको हम तारों को तोड़ते हैं संभल की मदद से और इसको हम एक एक करके पूरी साइडों से चारों तरफ से हम जो हमने प्लाई सेटिंग की होती है इसको हटाते हैं। इसको हटाने का कारण यह भी है कि जब हम बाउंड्री करेंगे तो वो बाउंड्री टूट जाएगी, इसलिए बाउंड्री करने से पहले हम प्लाई सेटिंग जो हमने साइडों में की होती है उसको हम इस तरह से हटा देते हैं। आप देख रहे हैं किस तरह से हम इसको धक्का मार रहे हैं और इसमें तारों से इसको बधा हुई बधी हुई होती है ये, तो इसकी तारों को हम काट रहे हैं इस तरह से मार के इसको, और जब तारें टूट जाएंगी इसकी तो यह साइड से इस तरह से नीचे गिरा देते हैं इसको। तो दोस्तों उसके बाद हम पूरे मकान पर एक बार हम पानी से छिड़काव कर देते हैं, ताकि जब हम बाउंड्री करेंगे तो उसमें हमको काफ़ी समय लग जाएगा, तो तब तक हमको मकान को नमी देने के लिए उसके ऊपर एक बार हम इस तरह से पूरे मकान की छत पर एक बार हम बिना बाउंड्री वॉल और बिना क्यारी बनाए हम पूरे मकान पर अच्छी तरह से, आप देख रहे होंगे कि किस तरह से हमारे मिस्त्री पानी की तराई कर रहे हैं। तो इसको कंप्लीट पूरे छत को हम बढ़िया अच्छी तरह से तराई कर देते हैं। आप देख रहे होंगे कि मकान की छत पर हम अच्छी तरह से पूरे मकान की छत पर तराई करेंगे। ऐसा करने से हमारे जो आ, क्यारी और वॉल बनाने में जो समय लगेगा तब तक इसमें नमी बनी रहेगी। इसलिए दोस्तों वॉल लगाने से पहले हम इसकी छत पर पूरी तरह से अच्छी तरह से इस तरह पानी का छिड़काव करते हैं। आप देख रहे होंगे कि हमने पूरे मकान की छत को अच्छी तरह से गीला कर दिया है, ताकि जब हम को देर ना हो जाए तो हमारे मकान की छत पर नमी बनी रहेगी, जिससे हमारी मकान की छत पर दरारें नहीं आएँगी। इसलिए दोस्तों एक बार हम बाउंड्री वॉल करने से पहले इसको हम अच्छी तरह से इसकी हम तराई कर देते हैं। उसके बाद दोस्तों हम आप देख रहे हैं कि साइडों से हम अब हम बाउंड्री वॉल लगानी शुरू कर दी। हम एक एक ईंट करके हमारे मिस्त्री एक एक ईंट करके कंप्लीट चारों तरफ इसके वॉल लगाने की तैयारी कर रहे हैं। इसके बाद दोस्तों अब आप देखिए कि हमने पूरे मकान की छत में चारों तरफ से ईंटों की वॉल तैयार कर दी है और उसके अंदर हमने मसाले से क्यारियाँ बना दी हैं। इन क्यारियों पर हम सूखने के लिए छोड़ देते हैं कुछ देर और ऐसा सूखने से यह क्यारियाँ मजबूत हो जाएंगी, जिससे हम 10-12 दिन जो हम मकान की छत पर पानी डालेंगे उससे हमारी क्यारियाँ टूटेंगी नहीं, मजबूत रहेंगी। तो दोस्तों क्यारी बनाने के बाद कुछ टाइम उनको छोड़ देना चाहिए। उसके बाद दोस्तों हम आप देख रहे होंगे कि पूरे मकान की छत पर हमने किस तरह से क्यारियाँ बनाई हैं। तो हमने यह सीमेंट और रेते के उससे हमने यह सारे मकान पर, पूरे मकान पर आप दिखा रहे हैं दोस्तों, ये देखिए पूरे मकान पर हमने अच्छी तरह से क्यारियाँ बना दी हैं दोस्तों। अब हम इसमें पानी से इसको सारी क्यारियाँ जो हमने बनाई हुई हैं एक एक करके सारी क्यारियों को हम अच्छी तरह से भर देंगे पानी से। आप देख रहे होंगे कि क्यारी बनाने के बाद सबसे पहले हमने सारी क्यारी में एक एक बार छिड़काव करते हैं, ताकि एक बार हम सारे मकान पे दोबारे से क्यारी बनाने के बाद एक बार अच्छी तरह से हल्का हल्की तराई करेंगे। जैसे आप देख रहे हैं कि किस तरह से हम हर एक क्यारी को एक एक करके अच्छी तरह से एक बार हम ऊपर से तराई कर देते हैं, ताकि जब हम इसमें पानी भराई करेंगे तो हमको लेट होगा तो दूसरी क्यारी तब तक हमारी सूखी नहीं रहेगी और हमारे लेंटर में नमी बनी रहेगी। इसलिए दोस्तों एक बार पानी भरने से पहले भी पूरे मकान की छत पर हम इस तरह से एक बार पानी का छिड़काव करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों आप देख रहे हैं हमने पूरे मकान की छत पर लगभग हमने पानी की तराई कर दी है दोस्तों। इसके बाद दोस्तों अब हम एक एक करके पूरे जो हमने क्यारियाँ बनाई हुई हैं इस पर हम पानी भरेंगे मोटर की सहायता से। तो दोस्तों अब आ गई है बारी, जैसे हमने देखा, देख रहे हैं आप, फ़र्स्ट क्यारी पे हमने इस तरह से पानी हमने अब छोड़ दिया है नमी के लिए। इसको हम मकान की छत पर लगभग दस दिन तक नमी देने के लिए हमको इस तरह से पानी हम पूरे मकान की छत पर भर देंगे। ऐसा करने से हमारे मकान में नमी बनी रहेगी, जिससे हमारे छत पर जो धूप लगेगी या गर्मी पड़ेगी, उससे हमारे मकान की छत पर दरारें नहीं आएँगी। तो दोस्तों, यह बहुत ही ज़रूरी होता है पानी का इस तरह से क्यारी बना।